हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? अगर गर्मियों में कच्ची कैरी की, कच्ची आंबी की रेसिपी तरह तरह से ना ट्राई की जाए तो फ़ायदा क्या है? तो चलिए बनाते हैं आज बिल्कुल डिफरेंट और बिल्कुल अलग तरीके की बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी। तो यहाँ मैंने ली है आधा किलो आंबी कच्ची, इसको छील लेंगे। तो आंबी का छिलका उतार देना है हमने सारी आंबियों का, और यही वाली आंबी आपको लेनी है क्योंकि इसके अंदर जो है गुठली नहीं होती है। तो सारी आंबी मैंने छील ली है यहाँ पे। अब इसको कट करेंगे तो आप देखेंगे इसके अंदर आराम से कट कर पा रहे हैं, कोई ज़्यादा बड़ी गुठली नहीं है इसके अंदर। तो इस आंबी को बोलते हैं, हमारे यहाँ तो बोलते हैं कलमी आमी, बाकी आपके यहाँ कौन सी आंबी बोलते हैं उसी हिसाब से आप ले लें। बना तो दूसरी आंबी से भी सकते हैं पर उसमें बहुत मोटी गुठली निकलेगी और पल्प बहुत कम निकलेगा, इसलिए इस आंबी में पल्प ज़्यादा होता है। तो इसको कट कर लेना इस तरीके से हमें। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी बनती है और इसको आप सालों साल स्टोर भी कर पाएंगे। तो इसको कट कर लेना है, सारी कट कर ली हमने और अच्छे से इसे दो से तीन बार हमें धो लेना है। तो मैंने धो लिया है इनको, देख सकते हैं आप साफ़ हो गई हैं ये आंबी। अब इसको हमें बॉईल करना है। तो यहाँ मैं हाई फ्लेम पे बॉईल कर रही हूँ, फ्लेम को कोई भी लो या मीडियम नहीं कर रही हूँ। तो प्लीज़ अगर चैनल पे पहली बार आए हैं या अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें। मेरे चैनल पे एक नई रेसिपी डेली आती है, कोशिश करती हूँ रेसिपी अच्छी हो। तो अब ये देख सकते हैं इसमें उबाल आना शुरू हो गया है और इसका कलर भी चेंज हो गया है, हल्का पीला हो गया है। जब ये अच्छे से उबल जाएंगी तो इनका कलर बिल्कुल पीला हो जाएगा। तो इस तरीके से हमें हाई फ्लेम पे इसे उबालना है। छू के देख लें आप, सॉफ्ट हो चुकी हैं तो आप बंद कर दें। तो अभी सॉफ्ट नहीं हुई है, अच्छे से अब उबाल आ गया है और आप देख सकते हैं हमारी आंबी जो है बिल्कुल पीली हो चुकी है और सफ़ेद दिख रही है अंदर से, जो इसकी लेयर है वो पीली हो चुकी है। अब मैं यहाँ पे फ्लेम को कर दूंगी बंद और इन्हें ठंडा होने दूंगी। तो आपको हाई फ्लेम पे आंबी उबाल लेनी है, बहुत देर तक मीडियम पे या लो फ्लेम पे उबालने की ज़रूरत नहीं है। तो अब आप देखें आंबी हमारी ठंडी हो चुकी हैं, टच करके आप इन्हें देख लें और सॉफ्ट भी हो चुकी हैं। इसी तरीके की आंबी हमें चाहिए थी। अब हम आंबी को निकाल लेंगे इस तरह से और इसका पानी जो है इससे भी हम एक बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी तैयार करेंगे। तो इसको फेंकना नहीं है आपने। तो सारी आंबी को हम मिक्सी जार में डाल लेंगे और इसको हम पीस लेंगे, पानी को साइड में रख देंगे अभी। तो इसको बहुत ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है, महीन नहीं पीसना है, दरदरा पीसना है ताकि इसमें थोड़े-थोड़े से ये आंबी के जो टुकड़े हैं वो भी रहें। तो इस तरीके का बैटर हमने तैयार कर लेना है, परफेक्ट बैटर है हमारा।
तो प्लीज़ फ्रेंड्स मुझे सपोर्ट करें। सपोर्ट करने के लिए कुछ नहीं करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। अब ये पानी जो है इसको आप स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी आप धूप में से आएँ तो थोड़ा सा आधा गिलास पानी लें, उसमें आधा गिलास ठंडा पानी मिला लें या फिर आइस क्यूब डाल लें, थोड़ा सा काला नमक, थोड़ी सी चीनी डालें और इसको आप ठंडाई में पी सकते हैं। तो ये हमारी एक रेसिपी हो गई है। अब हम चलते हैं मेन रेसिपी पे। तो अब हमने एक पैन लिया है, उसमें डाल देंगे हम इस बैटर को और मिक्सी को धोकर भी मैंने इसमें डाल दिया है। तो अभी इसको मैं फ़िलहाल तो मैंने फ्लेम को हाई रखा हुआ है, अपने हिसाब से आप फ्लेम सेट कर सकते हैं, बिल्कुल सेट कर सकते हैं। और अब इसमें मैंने डाल दिया है काला नमक एक छोटी चम्मच और इसको मिक्स कर दिया है। आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा डाल दिया है और ये आठ से दस मैंने काली मिर्च ली है, दो इलायची इनको कूट के डाल दिया है इस तरह से। तो अब इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और फ्लेम को मैंने यहाँ पे मीडियम रखा हुआ है। जब ये थोड़ा सा बॉईल होने लगेगा तो इसमें डाल देंगे हम चीनी। तो यहाँ पे मैंने लगभग सौ ग्राम चीनी डाल दी है इसमें। तो चीनी अपने हिसाब से डाल सकते हैं, चीनी की जगह गुड़ भी यूज कर सकते हैं। तो अब इसको हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे। तो प्लीज़ कमेंट्स किया करें, कमेंट्स पढ़ के बहुत अच्छा लगता है। अच्छे अच्छे से कमेंट्स करें, रेसिपी कैसी बनी बताएँ, रेसिपी में कोई कमी है तो बताएँ। और इस तरीके से हम इसको कंटिन्यू चलाते जाएँगे। फ्लेम को मैंने अभी हाई कर लिया है और अब इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा हरा फूड कलर, बिल्कुल ऑप्शनल है। फूड कलर से कोई भी टेस्ट में फ़र्क नहीं आता है, रेसिपी में कोई फ़र्क नहीं आता है, सिर्फ कलर अच्छा आ जाता है। ग्रीन होती है हमारी कच्ची आंबी तो ग्रीन अच्छा कलर आ जाएगा। बाकी आप नहीं डालना चाहते हैं तो बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप कलर नहीं डालते हैं तब भी आपकी रेसिपी बहुत बढ़िया, बहुत स्वादिष्ट बनेगी। और अब इस स्टेज पे इसमें हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच घी। इससे कलर बहुत बढ़िया आएगा, शाइनी आएगा, साथ में सॉफ्ट रहेगी ये, जब तक आप इसको रखेंगे सॉफ्ट ही रहेगी आपकी रेसिपी, स्पॉन्जी बनेगी। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं इस कंसिस्टेंसी पे हमें गैस की फ्लेम को बंद कर देना है जब पैन छूटने लगे। और एक प्लेट, थाली, किसी भी चीज़ को आप इस तरीके से ग्रीस कर लें और उसमें सारा बैटर निकाल लेंगे हम। तो आप देख सकते हैं ग्रीन कलर बहुत ही अच्छा आया है। और अब इस सारे बैटर को निकाल के इसमें सेट कर देंगे। तो यहाँ मैं स्क्वायर शेप पहले ही दे दूँगी इसको। और आप इसको सेट करने के लिए चम्मच को पानी में डिप कर लें तो बिल्कुल भी बैटर आपकी चम्मच पे चिपकेगा नहीं, जो चाहे वो शेप आप दे सकते हैं। अब इसको हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो पंखे की हवा में ये लगभग 30 से 40 मिनट में अच्छे से ठंडा हो जाता है।
और अगर आप इसको और जल्दी ठंडा करना चाहते हैं तो आप इसको फ्रिज में भी थोड़ी देर के लिए रख सकते हैं, 10 से 15 मिनट के लिए। तो मैं इसको बाहर छोड़ रही हूँ। 40 मिनट बाद हमारी ये अच्छे से ठंडी हो चुकी है जेली। अब इसको कट करेंगे। बिल्कुल फ्लफी जेली हमारी सॉफ्ट जेली तैयार हुई है। इसमें हमने कोई भी अरारोट, कोई भी कॉर्नस्टार्च, कोई भी ग्लूटेन नहीं मिलाया है और बहुत ही स्पॉन्जी, बहुत ही सॉफ्ट जेली तैयार है हमारी कच्ची आंबी की, खट्टी मीठी स्पाइसी। और इसको आप स्टोर करें जब तक जी चाहे तब तक स्टोर कर सकते हैं, कभी भी ख़राब नहीं होती है, बहुत आसानी से तैयार होती है। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। मुझे सपोर्ट करते रहें, वीडियो देखते रहें, लाइक शेयर कमेंट करते रहें। Bye bye.